आजका लेक्चर है लेक्चर नमबर 26 लेक्चर नमबर 21 से लेक्चर नमबर 25 तक हमने Winter 2019 का पेपर हमने Solve किया था और आज हम लेक्चर 26 से Summer 2019 का पेपर हम स्टार्ट करें थे ये भी पेपर चार या पाँच वीडियो तक कम्लिट होगा तो ही देखते हैं पहले Question No.1 जो आपका MCP होता है उसमें दो questions पूछे थे First है Derivative of 10x So Derivative of 10x का formula आपको लिखना है सिरफ Derivative of 10x is sex square x तो इतना ही आपको करना है उसके बाल next question है के differentiation of 10 inverse x plus cot inverse x तो इसमें आपको ये question solve करना हो तो इसके formulas available है दोनों के जो मैंने यहाँ पे लिखे है differentiation of 10 inverse x और cot inverse x वो यहाँ पे हमको value put करना है देखो मैं आपको समझाता हूँ कैसे करना है पहले तो इसको solve करने के लिए d by dx को पहले इससे multiply करना है उसके बाद d by dx को इससे multiply करना है तो क्या होगा d by dx ओ 10 inverse x हो जाएगा अंदर multiply होगा तो पहले फिर d by dx इससे multiply होगा तो d by dx cot inverse x होगा उसके बाद आपको formula put करनी है तो देखो 10 inverse x का formula क्या है 1 upon 1 plus x square तो वो हम यहां रखेंगे that 1 upon 1 plus x square cot inverse x का formula यहां से देखो तो है minus 1 upon 1 plus x square ठीक है? तो हमने यहां पर formula put किया अब plus और minus plus minus is minus तो क्या होगा इसमें? यहां पर minus आप रहेगा और आप देखो दोनों same है बस negative positive का फरक है तो दोनों cancel हो जाएंगे तो जब उपर उपर cancel होते है तो हम उसको 0 लिपते हैं यानि इसका अंसर आपका आएगा 0 इसी के साथ first question के दो questions आपने solve किया उसके बाद आपका question number 3a जो है वो हम next lecture से start करेंगे keep watching my channel all the rest